दोस्तों, आखिर दुनिया के किसी भी Aquarium में क्यों नहीं दिखती है the great white shark, जबकि व्हेल शार्क जो कि ग्रेट व्हाइट के साइज की दुगनी होती है उसे Aquarium में देखा जा सकता है, पर ग्रेट व्हाइट को नहीं। ऐसा क्यों है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, ग्रेट व्हाइट उन शिकारी मछलियों में आती है जिन्हें सांस लेने के लिए पानी में अपना मुंह खोलकर निरंतर तैरते रहना होता है ताकि पानी उनके गिल्स के थ्रू पास होकर उन्हें ऑक्सीजन दे सके। दोस्तों, इस वजह से ग्रेट व्हाइट एक दिन में लगभग सौ किलोमीटर से ज्यादा ट्रेवल कर लेती है, पर Aquarium में कम स्पेस होने और बंद माहौल होने के कारण यह डिप्रेशन का शिकार हो जाती है और Aquarium के टैंक के किनारों से खुद को टकराकर चोट पहुंचा देती हैं और गुस्से में आकर दूसरी बड़ी मछलियों पर हमला करती हैं। दोस्तों, the great white shark प्राकृतिक शिकारी होती हैं और इन्हें शिकार करके खाने में ही मजा आता है, इसलिए इन्हें Aquarium में पहले से मरी हुई मछलियों को खिलाकर ज्यादा दिन जिंदा नहीं रखा जा सकता है। इसलिए समुद्र से निकालने के बाद ये चार से पाँच दिन के भीतर ही मर जाती हैं। इसलिए दोस्तों, अगर आपको the great white shark को देखना है तो आपको समुद्र के अंदर ही जाना पड़ेगा।
को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना।